Hello everyone, welcome back to Shape Up Your Life. आज का topic थोड़ा sensitive चूज़ कर लिया है मैंने, बट क्या फ़र्क पड़ता है जब डिसाइड किया है कि अपनी लाइफ का हर एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करना है, क्योंकि क्या पता किसकी कही हुई कौन सी बात कहाँ काम आ जाए। और मेरा कहा हुआ कुछ भी अगर आपके किसी भी काम आया तो मेरा यूट्यूब पे आना सफल हो गया। तो टाइटल है how to manage relationship with in laws, क्योंकि यही एक रिलेशन है जिसके साथ हमें अपनी हर घड़ी हर पल बिताना है, और यही एक रिलेशन है जिसमें सबसे ज़्यादा कन्फ्यूजन रहती है। अगर सिंपल सी लैंग्वेज में कहें तो it's not an easy relationship, और अंडरस्टैंडिंग की कमी इसे और भी ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड बना देती है। और इसका एक बड़ा रीज़न जनरेशन गैप तो होता ही है, प्लस inlaws की तरफ से उनके बेटे को लेकर ओवर पॉजेसिव होना और फियर ऑफ लूजिंग पावर भी होता है। ईगो और दूसरों को let down करने का एटीट्यूड अगर साइड रख दें तो रिलेशन बहुत ही खूबसूरत हो सकते हैं। मैं यहाँ उन केसेस की बात नहीं करूँगी जो हाथ उठाने और अब्यूजिव लैंग्वेज यूज़ करने तक पहुँच चुके हैं, क्योंकि ये सब चीज़ें I don't think tolerate करने के लायक भी हैं। और ऐसे लोगों के साथ भी एडजस्ट करने वाली लेडीज़ को मैं सैल्यूट करती हूँ जो अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट को साइड रख के अपने और अपने बच्चों के लिए ऐसी लाइफ को ऐसे ही जीना एक्सेप्ट कर लेती हैं, क्योंकि दूसरों पे डिपेंडेंसी उन्हें ये सब करने पे मजबूर करती है। लेकिन मैं डबल सैल्यूट करती हूँ उन लेडीज़ को जो अपने लिए स्टैंड लेती और इंडिपेंडेंट होकर सेल्फ रिस्पेक्ट के साथ जीना चूज़ करती हैं। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे उन relations की जो एक दूसरे के साथ एडजस्ट करते करते इतना थक चुके हैं कि कई बार एक दूसरे को हर्ट करना या let down करना उनके लिए कोई बड़ी बात नहीं होती। शादी धूमधाम से होगी, उसमें क्या-क्या तैयारियां की जानी चाहिए, सब चीज़ों पे पूरी प्लानिंग होती है। बट उन नए जुड़ने वाले रिश्तों को अंडरस्टैंडिंग के साथ कैसे हैंडल करना है उस पे शायद हम लोग कभी बात ही नहीं करते। नया घर, नए लोग, नया लाइफस्टाइल और सबसे बड़ी प्रॉब्लम सोच में डिफरेंस। अब सोच के डिफरेंस को सिर्फ अंडरस्टैंडिंग के साथ ही फिल किया जा सकता और उसके लिए हमें कुछ बाउंड्रीज भी सेट करनी पड़ती हैं। नए घर में उन नए रिश्तों को खुश करने के लिए हम वो सब करना शुरू कर देते हैं जो करना हमें कुछ खास पसंद भी नहीं, और जो करना पसंद नहीं वो ज़्यादा टाइम तक कर भी नहीं पाएंगे। और जैसे ही वो सब करना छोड़ेंगे तो वो उनकी एक्सपेक्टेशंस के अगेंस्ट होगा और रिज़ल्ट डिसअपॉइंटमेंट एंड हेट्रेड। क्योंकि कोई एक एक्सपेक्टेशन पूरी कर देने के बाद दूसरी, तीसरी और ना जाने कितनी जन्म लेती हैं, और उन सबको पूरा करना मुश्किल ही नहीं, इम्पॉसिबल होता है। चलिए मैं आपको अपनी एग्जाम्पल दे के समझाने की कोशिश करती हूँ। मेरी mother in law एक बहुत ही रिलीजियस लेडी हैं। वो पूजा पाठ और उसके साथ जुड़े हुए हर रिचुअल को प्रॉपर वे में फॉलो करती हैं, which is very much fine. लेकिन सामने वाले को भी बिल्कुल वैसे ही पूजा पाठ करना चाहिए जैसे वो करती हैं, ये ज़रूरी तो नहीं।
सबकी सोच और समझ एक जैसी ही होनी चाहिए तो फिर वो नेचर हम सबको अलग अलग बनाकर क्यों भेजती है? क्यों उसने सबको वैसा नहीं बनाया जैसा सही था? वो इसलिए क्योंकि सही और गलत के पैमाने हम खुद डिसाइड कर सकें। एनीवेज, स्टार्टिंग स्टार्टिंग में मैंने भी उन्हें खुश करने के लिए वो सब किया, बट क्योंकि नेचर ने मुझे अलग तरह की सोच दी है तो ज़्यादा टाइम तक मैं उसे फॉलो कर नहीं पाई। क्योंकि मुझे लगता था कि अगरबत्ती करके, दिया जला के और उन्हीं बुक्स को रिपीट पे पढ़ते रहना, ये सब सिर्फ मेरी बॉडी कर रही है, मन तो उस शक्ति के साथ कभी जुड़ा ही नहीं। देन आई स्टार्टेड मेडिटेशन, और मेडिटेशन में मैं हर दिन एक नया एक्सपीरियंस कर रही थी। अपने बारे में, इस ज़िंदगी के बारे में कुछ नया जानने को मिल रहा था, कनेक्शन बन रहा था उस नेचर के साथ। तो ये डायरेक्शन मुझे किसने दी? उसी ने जो चाहता था कि मैं ये करूँ। अब उसी के साथ कनेक्शन जोड़ के इस ज़िंदगी के लिए डेली थैंक्स करती हूँ, और अब मेडिटेशन ही मेरी पूजा है। लेकिन ये बात शायद मम्मा को पसंद नहीं आई और उन्होंने मुझे बहुत बार सुनाया कि तुम पहले इतनी पूजा पाठ करती थी और अब बिल्कुल नहीं करती। ऑब्वियसली वो सुनाएंगे ही, क्योंकि ये सब मुझसे एक्सपेक्ट करने का मौका मैंने ही उन्हें दिया था, तो इसमें मैं उनकी कोई गलती नहीं मानती। लेकिन अब वो बार बार मुझे ये सब सुनाते रहें तो उस चीज़ को ठीक भी मुझे ही करना था। सो मैंने बहुत ही क्लियरली उन्हें कहा, वो सब मैंने सिर्फ आपको खुश करने के लिए किया था, लेकिन मुझे उसमें रियल सेटिस्फेक्शन नहीं मिली तो मैंने छोड़ दिया। और ये सब मैंने बहुत ही कामली कहा तो प्रॉब्लम सॉल्व हो गई। ना भी हो तो भी मैंने अपना पार्ट प्ले कर दिया। अब आगे मुझसे वो एक्सपेक्टेशन रखनी है या नहीं, वो उनको सोचना था। लेकिन कई घरों में इसी चीज़ पे बवाल हो जाया कर। तो पहली समझदारी इसी में है कि कुछ भी ऐसा शुरू ही ना करें जो आप कर नहीं सकती। सेकेंडली, बहुत ही क्लियर और अच्छे शब्दों में अपनी बात रखें। उसके बाद उस बात को अंडरस्टैंड करने में वो कितना टाइम लेते हैं वो उन पे डिपेंड करता है। Let them take their time. वो टाइम कुछ भी हो सकता है, दस दिन, पंद्रह दिन, एक महीना, छः महीने, एक साल या कई साल। कि वो टाइम तो डिफरेंट पर्सन की अंडरस्टैंडिंग लेवल पे ही डिपेंड करता है। पर मुझे उनको कुछ नहीं कहना है क्योंकि उनको बुरा लगेगा, ये सोच सोच कर खुद को भी हट करते रहना और दूसरों को भी कोसते रहना कहाँ की समझदारी है। रिश्ते जितने ट्रांसपेरेंट हों उतने ही खूबसूरत होते हैं। क्लियर बात करने से हम डरते हैं क्योंकि हमें अपनी इमेज ख़राब होने की फ़िक्र रहती है। इसीलिए कई लेडीज़ हस्बैंड्स के थ्रू चीज़ों को कहलवाना पसंद करती हैं, जो इमेज ख़राब होने से भी ज़्यादा गलत हो जाता है। मदर और सन का रिलेशन जैसा है उसे वैसा ही रहना, उस रिलेशन को इंटरप्ट ना करें।
बात हमेशा खुद करें, लेकिन उससे पहले जो भी बात करनी है उसके लिए कुछ क्वालिटी ऑफ वर्ड्स mind में रखें ताकि आपकी बात ज़्यादा इफ़ेक्टिव हो। इसे होमवर्क करना कहते हैं। अपनी feelings को अपने हस्बैंड के साथ शेयर ज़रूर करें, डिस्कस करें कि कैसे प्रॉब्लम सॉल्व हो सकती है, बट बात हमेशा खुद करें। इससे आप में भी सही को सही और गलत को गलत कहने का कॉन्फिडेंस आएगा। सामने से जो भी रिएक्शन आएगा आने दें, अपनी बात कहें और साइड हो जाएं। inlaws के साथ बहुत सारी प्रॉब्लम्स हमारी अजम्पशंस की वजह से भी आती हैं। घर में कोई भी बात हो जाए उसके बाद ये सोचते रहना कि अब वो मेरे बारे में क्या सोच रहे होंगे, मेरे बारे में क्या कह रहे होंगे, हमें क्या देता है, सिवाय हमारी energy डिप्लीट करने के। सो अपने दिमाग के घोड़े थोड़े कम दौड़ाएं और जो बात किसी ने कही नहीं उसे सुनना बिल्कुल बंद कर दें। हर रिलेशन को बैलेंस करना ईजी नहीं होता, बट कुछ चीज़ें अगर हमेशा mind में रखी जाएं तो डिफ़िकल्टीज थोड़ी कम ज़रूर हो जाती। जैसे कि जिस कॉन्वर्सेशन में आपका बोलना ज़रूरी ना हो वहाँ चुप ही रहें। इवन कि कई बार किसी एक के चुप रहने से प्रॉब्लम शुरू होने से पहले ही ख़त्म हो जाती है। एक कोट भी है, there is nothing stronger than the power of silence. क्योंकि खुद को स्ट्रॉन्ग दिखाने के लिए हर बात पे आपका रिएक्ट करना ज़रूरी नहीं। चुप रहने से बहुत सी चीज़ें कंट्रोल हो जाती हैं, बट वहाँ जहाँ लोग अंडरस्टैंडिंग होते हैं। अगर आपके साइलेंस को कोई आपकी वीकनेस मानता है वहाँ रिस्पॉन्ड करना भी ज़रूरी है, बट इस तरह कि वर्ड्स कम हों और उनका इफेक्ट कहीं ज़्यादा। So choose your words before saying anything. कभी भी कुछ भी बोल के रिश्ते ख़राब ना करें, क्योंकि ज़िंदगी में रौनक तभी होती है जब सब रिश्ते पास हों। रिश्तों से अलग होकर आप कभी कोई प्रॉब्लम फेस ही नहीं करेंगे, ये सोचना आपकी नासमझी है। सो सबको साथ लेके चलें, कभी प्यार से तो कभी तकरार से। ये relation hundred percent give and take का है ये मैं नहीं कहूँगी, क्योंकि हर फैमिली में डिफरेंट लोग डिफरेंट सोच के साथ डिफरेंट वे में रिएक्ट करते हैं। हमसे एक्सपेक्टेशंस बहुत ज़्यादा होती हैं, लेकिन हम जो एक चीज़ एक्सपेक्ट करते हैं वो देना सबके लिए सबसे ज़्यादा मुश्किल होता है, और वो है एप्रिस। कितने कमेंट्स आते हैं मुझे, कितना भी कर लें कोई खुश होता ही नहीं, कभी कोई अप्रिशिएट करता ही नहीं। सो फैमिली हमें अप्रिशिएट करने लगे, इसका फॉर्मूला मेरे पास नहीं है। बट येस, फिर से कहूँगी, do meditation daily, जिससे इतनी सेटिस्फेक्शन आ जाएगी कि किसी से किसी भी चीज़ की एक्सपेक्टेशन ख़त्म हो जाएगी। अपनी ड्यूटीज़ पूरी ऑनेस्टी के साथ करें, अपने काम में अपनी तरफ से अपना हंड्रेड परसेंट दें। उसके बाद कोई अप्रिशिएट करे तो अच्छा, नहीं करे तो और भी अच्छा, क्योंकि मेरा काम दूसरों की अप्रिसिएशन पे डिपेंड नहीं करता। मैं जो भी करती हूँ सेल्फ happiness के लिए। बस सोच को इतना सा ही चेंज करना है और किसी से कोई कंप्लेंट नहीं रहेगी।
जिनके साथ हम रहते हैं धीरे धीरे उनकी सारी हैबिट्स और किस बात पे वो कैसे रिएक्ट करते हैं पता चल जाता है। तो फिर बार बार एक ही बात पे आर्ग्यूमेंट करते रहने का क्या मतलब, जब हर बार हर आर्ग्यूमेंट का रिजल्ट सेम ही रहना है। दूसरों को चेंज करने में अपनी energy लगाने की बजाय उन चीज़ों में लगाएं जो आपको खुशी देती हैं, क्योंकि पूरी उम्र भी अगर हम किसी को चेंज करने की कोशिश करें तो सिर्फ वन परसेंट चांस है कि वो चेंज हो जाए। So use your energy to change yourself, और ख़ुद के चेंज होने के चांसेस हंड्रेड परसेंट होते हैं। इस बात को जितना जल्दी एक्सेप्ट कर लेंगे, आगे वाला जीवन सुख से ही बीतेगा। सो, ना ही आप किसी को फुली सेटिस्फाई कर सकते हैं और ना ही चेंज। आप किसी की ज़रूरतें पूरी कर सकते हैं बट डिज़ायर्स नहीं, क्योंकि डिज़ायर्स एंडलेस होती हैं। सिर्फ emotions नहीं, अपना mind भी ओपन रख। इससे पहले कि रिश्ते इतने टॉक्सिक हो जाएं कि उनके साथ जीना मुश्किल हो जाए, क्योंकि टॉक्सिक हो चुके relations में वापस मिठास लाना बहुत मुश्किल होता है। सो, घर के इन्वायरमेंट को हैप्पी रखने के लिए रात गई बात गई वाला फार्मूला सबसे ज़्यादा काम करता है। एक दूसरे के साथ हंसी मजाक और कोई करे ना करे, छोटी छोटी बात पे दूसरों को अप्रिशिएट करने से रिश्तों में निखार आता है। यहाँ हमने सिर्फ inlaws की ही बात की है, बट रिश्ता कोई भी हो, निभता समझदारी के साथ ही है। कुछ कहते गए, कुछ सुनते गए और बस ऐसे ही रिश्ते निभते गए। इन्हीं लाइंस के साथ मैं विदा लेती हूँ। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care and stay.